नमस्कार, NEWS18 India में आपका स्वागत है और हमारे साथ में ASI के पूर्व डायरेक्टर Dharamveer Sharma जी हैं। अ, धर्मवीर जी, अ, सर, ये Qutub Minar को लेकर जो पिछले दिनों से कुछ संगठन वहां पे प्रदर्शन भी किए और, अ, लगातार जो दावे कर रहे हैं कि ये जो स्ट्रक्चर है उसको लेकर सवाल खड़ा कि-, अ, किया जा रहा है, आप यहाँ पे खुद रहे हैं, आपने मॉनिटरिंग किया है और ASI में डायरेक्टर भी रहे हैं, आपका क्या मानना है?
देखिए, मैं किसी राजनीतिक उद्देश्य से कोई कमेंट नहीं कर रहा हूं।
हाँ
मैं एक शोधार्थी हूं, केवल रिसर्च के बेस के ऊपर मैं बात कर सकता हूं, आर्किटेक्चर के बेस पर बात सकता, कर सकता हूं, आइकोनोग्राफी के ऊपर बात कर सकता हूं, हिस्ट्री पर बात कर सकता हूं, आर्किटेक्चर पर के साथ साथ मैं इसकी जो इंस्क्रिप्शंस से एपिग्राफिकल जो एविडेंसेस हैं उसके ऊपर बात कर सकता हूं।
जी। हम्म।
Qutub Minar एक स्ट्रक्चर है, कोई भी आदमी स्ट्रक्चर बनाता है, राजा जो स्ट्रक्चर बनाता है या कोई व्यक्ति स्ट्रक्चर बनाता है, उसका कोई उद्देश्य होता है, पर्पज होता है। इस स्ट्रक्चर का क्या पर्पज है? इसकी फाउंडेशन से मैं शुरू करूंगा, आपको पर्पज समझ आ जाएगा। इसकी फाउंडेशन जिसको जगती पीठ कहते हैं, सबसे पीछे इसमें जगती पीठ है, वो ऑब्लोंग है, वो आयताकार बनी हुई है और वो उत्तर और दक्षिण में है, नॉर्थ साउथ ओरिएंटेशन में है।
हम्म, हम्म,
हालांकि Qutub Minar सर्कुलर टावर है, लेकिन इसकी जो फाउंडेशन है वो आयताकार है, ऑब्लोंग है। जगती पीठ चौंसठ फुट लंबा और 62 फीट चौड़ा है। उसके ऊपर एक और पीठ बनी हुई है जिसको प्रसाद पीठ कहते हैं।
हम्म, हम्म।
प्रसाद पीठ भी इसी तरह से चौवन फुट लंबा और बावन फुट चौड़ा है। ये दोनों पीठ वो एक दूसरे के ऊपर बनी हुई हैं। क्यों बनी हुई हैं? क्योंकि Qutub Minar 25 इंच दक्षिण की तरफ झुकी हुई है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मीनार के झुकने का एक इंपॉर्टेंट कारण है, इसी में इसकी आर्किटेक्चर का जो ब्यूटी है और जो रहस्य है वो छुपा हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि इसकी फाउंडेशन एक कैंटिलीवर की तरह से बनाई गई है ताकि मीनार गिर नहीं जाए, विध्वंस नहीं हो जाए, क्योंकि 25 इंच दक्षिण की तरफ झुकी हुई है। वो अगर झुकी हुई है तो गिर जाएगी, लेकिन उसको झुकाव इसलिए दिया गया है और झुकाव को बच-, विध्वंस से बचाने के लिए फाउंडेशन ही ऐसी डाली गई है। क्यों डाली गई? इसलिए डाली गई कि 21 जून को बारह बज के और बारह पंद्रह तक जब सूर्य उत्तरायण से दक्षिणायन में आता है तो Qutub Minar की छाया पृथ्वी पर नहीं गिरती।
अच्छा।
क्यों नहीं गिरती? क्योंकि सूर्य उत्तरायण से जब दक्षिणायन में प्रवेश करता है, Qutub Minar 5 डिग्री उत्तर में कर्क रेखा के ऊपर स्थित है। लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। Qutub Minar को जिस लोकेशन पर बनाया गया है विष्णुपद पहाड़ी के ऊपर, वो सिलेक्ट करके बनाई गई है, फाउंडेशन सिलेक्ट करके डाली गई है और इसको इसके झुकाव दिया गया है केवल सूर्य की स्टडी करने के लिए, अध्ययन करने के लिए। ये मैंने इसकी बेस में बताया। अब इसके ऊपर आइए आप थोड़ा सा, इसमें सो कार्ड कहते हैं 5 मंजिल है, इसमें कोई मंजिल नहीं है। इसमें कोई छ-, मंजिल तब होती है जब छत गिरती है। आप सीढ़ियों में चढ़िए और ऊपर तक चढ़ते चले जाइए, चढ़िए, कोई छत ही नहीं है। तो ये एक मोनोलिथ है, एक ही बार में बनी है और एक ही स्ट्रक्चर है, इंडिपेंडेंट स्ट्रक्चर है।
और जो हनीकॉम्ब डिजाइन बने हुए हैं चारों तरफ, ये कमल की तरह से बने हुए हैं। जैसे सूर्य का फूल होता है या कमल का फूल होता है, वो एक के बाद एक फूल की तरह से बने हुए हैं। ये इसकी ब्यूटी है आर्किटेक्चर की। इसका जो मुख्य द्वार है वो उत्तर में है। अगर आप मुख्य द्वार में खड़े हो जाएं और आप अपने शरीर को 25 इंच पीछे की तरफ ऐसे झुका दें तो आपको सामने ध्रुव तारा नजर आएगा। इसलिए मैं इसको ये भी कह सकता हूं कि ये ध्रुव स्तंभ है, सूर्य स्तंभ है इसका, क्योंकि मुख्य द्वार उत्तर में है। इसके ऊपर 27 मोखे बने हुए हैं। एक मोखे एक वर्ड होता है आउटलेट, झरोखे जैसे। झरोखा वो होता है जिसमें से हवा आती है, लेकिन मैं उसका साइज बताता हूं। जो ऊपर बने हुए हैं मोखे वो 27 हैं, पहली मंजिल में 5 हैं, उसकी मंजिल में ऊपर में 5 हैं, फिर 4 और 4, ऐसे करके 27 नक्षत्रों को अध्ययन करने के लिए मोखे बने, झरोखे बने हुए हैं।
कब, किस किस समय बनवाए गए थे, किसने इसको बन...
इनहेरेंट तभी के तभी बने हुए हैं, साथ साथ इसके स्ट्रक्चर में बने हुए हैं वो। हाँ। उसकी जो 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 मोखा है, जो आउटलेट है, उसका जो साइज है वो इंपॉर्टेंट है। वो देखिए, वो आपको रहस्य बताएगा। उसकी चौड़ाई 4 इंच और लंबाई 1 फुट है, और उसमें अंदर की तरफ बैठने के लिए 3-4 आदमियों की जगह है। जहां जहां वो मोखे बने हैं, आउटलेट बने हुए हैं, वहीं 4 आदमियों के बैठने की जगह बनी हुई है। इसका मतलब है 4 आदमी बैठ करके उसमें से बाहर दूरबीन की तरह से आंख लगाकर देख सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। इसलिए इसके आर्किटेक्चर में नहीं था ये ये चीजें आर्किटेक्चर में प्रोवाइड की गई हैं। ये टेक्निकल पॉइंट है। और ऊपर इंस्क्रिप्शंस लिखे हुए हैं देवनागरी में, 8वीं 9वीं शताब्दी के इंस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं, जैसे पा है, पल, पल है, गटगटी है, यानी ज्योतिष और खगोल से संबंधित जो बहुत सारे ऐसे मिशन मार्क हैं, चिन्ह हैं, ऐसी चीजें शॉर्ट में जैसे चीजें हैं वो वो, वो उकेरी गई हैं, उनको देख करके बड़ा बड़ा ज्योतिषाचार्य जो अपना सिर चकरा लेगा। यानी खगोल और ज्योतिष के जो चिन्ह बने हुए हैं वो किस लिए बनाए गए झरोखों के ऊपर? इसलिए कि उसमें बैठने वाले एक्सपर्ट जो नक्षत्रों को देख रहे हैं वो अध्ययन कर सके। मेरा ये मानना है, मेरा ये मत है एज आर्कियोलॉजिस्ट कि ये जो 27 झरोखे हैं अलग अलग मंजिलों पर, यूनिफॉर्मिटी में नहीं है, एक जगह नहीं है, ये अलग अलग जगह पर बने हुए हैं। ये 27 नक्षत्रों का अवलोकन करने के लिए थे, और वो इसलिए करते थे कि रात में अध्ययन करते थे, दिन में अध्ययन करते थे और सूर्य की मूवमेंट को वॉच करते थे। तो ये सूर्य स्तंभ है। अब आओ हम ऊपर जाते हैं तो इसके जो सरकमफ्रेंस है सबसे ऊपर वो आपका 9 फुट का है और उसी के अनुपात से 27 फुट का इसका बेस है। एकदम से यूनिफॉर्मिटी में बनी हुई है, एक साथ बनी हुई है। और जो इसके ये हनीकॉम्ब डिजाइन जो बने हुए हैं, जिनमें से आपकी ये बालकनी जिसको आप कह रहे हैं, अगर आप qutub minar के ऊपर बर्ड्स आई व्यू की तरह से ऊपर से देखें, फोटो लें, तो आपको एक फूल की तरह से इसका फोटो नजर आएगा, कमल की तरह से। तो मैं समझता हूं जिस प्रकार सूर्यमुखी का फूल सूर्य को देख के घूमता है, जहां जहां सूर्य जाएगा सूर्यमुखी का फूल वैसे घूमता चला जाएगा। ये फूल बनाया है इस पर, इसके झरोखे एक इसके जो ये ये बालकनी है फूल की तरह से है।
सर आप कह रहे हैं कि सूर्य स्तंभ है और स्टडी करने के मकसद से बनाया गया था, आ, लेकिन नाम नाम के पीछे क्या रहस्य है? ये जो नाम रखा गया था
देखिए नाम मैं ये समझता हूं, कुतुब, कुतुब नुमा क्या होता है? कंपास होता है, वो भी तो आपको उत्तर बताता है। Qutub Minar, वो मीनारेट, वो स्तंभ जो कि ध्रुव की तरफ है, नॉर्थ की तरफ है, तो नॉर्थ की तरफ तो इसका मुंह है, खाली ट्रांसलेशन है ये। कुतुब नुमा किसको कहते हैं? कंपास को कहते हैं। तो आप अदरवाइज भी अब आइए आप इसके ऊपर जो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊंगा, ये ईरान जो ये अरबेस्क्यू ऑर्नामेंटेशन बना हुआ है चारों तरफ, जो इंस्क्रिप्शंस लिखे हुए हैं अरबी में, ये क्या है जो ये भ्रमित करते हैं कि ये इस्लामिक आर्किटेक्चर है, और लोग इसलिए कहते हैं कि ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने पहली मंजिल बनवाई, दूसरी सबसिक्वेंट दूसरे सुल्तानों ने बनवाई, और तीसरे सुल्तानों ने फिर बनवाई, बिजली गिरी तो उसका वर्णन है इसके ऊपर, ये है वो है। ये सारा अध्ययन मौलवी मौलवी एक, एक मौलवी थे सरसद सर सर सैयद अहमद खान ने एक किया था, इसका टोकरे में बैठ के उसने सर्वे किया था बहुत पहले चारों तरफ से, किस चीज़ का, इन इंस्क्रिप्शंस का, इन आयतों का जो चारों तरफ लिखी गई है, और ये उनकी रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट में ये कहा है उसने कि ये ओरिजिनली नहीं लगते, ये रीफिक्स किए गए हैं। मेरा भी ऐसा मत है कि ये बाद में ग्लोरिफिकेशन के लिए ये जो विजित सुल्तान थे जिन्होंने दिल्ली को जीत लिया था, इस हिसार को जीत लिया था, इस किले को जीत लिया था, तो उन्होंने बड़े अपना महिमा मंडन करने के लिए, अपनी ग्लोरी ऊपर करने के लिए उन्होंने इसका इसको, इसको कहा कि हमने ये किया, हमने ये किया, और इसके ऊपर अपने टाइटल लगा दिए। जैसे अमीर उल मोमिनीन एक टाइटल लिखा हुआ है, कुतुबुद्दीन ऐबक का टाइटल है अमीर उल मोमिनीन, वो लिखा हुआ है। उसने कहीं भी ये नहीं लिखा, किसी सुल्तान ने आज तक ये नहीं लिखा इस पे कि मीनार, qutub Minar को मैंने बनाया। हाँ, एक जगह लिखा हुआ है, मैंने कुतुबुद्दीन ऐबक ने लिखा है ईस्टर्न गेट के ऊपर, जामा मस्जिद के ईस्टर्न गेट पे, कि मैंने 27 मंदिरों के को तोड़ के उसके आलात से, आलात माने मलबे से, रिमेन्स से ये जामा मस्जिद का निर्माण किया, और वो जो मंदिर थे उस पर 20 लाख, एक एक मंदिर पर 20 लाख देहलीवाल खर्च हुआ था।
सर, लेकिन क्या आपका मानना है कि किसने बनवाया था ये
Qutub Minar? मेरा ये मत है ऐसा कि वराहमिहिर, आचार्य वराहमिहिर का नाम सब लोग जानते हैं। वो फारस का एक बड़ा ज्योतिषाचार्य था, खगोल शास्त्री था, राजा विक्रमादित्य के दरबार में था। राजा विक्रमादित्य गंधर्वसेन का बेटा था, माल, मालवाधीश था और परमार राजवंश का बहुत चक्रवर्ती राजा हुआ है। मैं इतिहास में विक्रमादित्य के बारे में पढ़ा नहीं जाता, लेकिन मैं आपको बता दूं उसने जूलियस सीजर को अरेस्ट कर लिया था और अरेस्ट करके रोम के बादशाह को, और वो वहां से उसको लेकर उज्जैन ले आया था। छह महीने तक उसने उज्जैन में रखा था उसको, इतना प्रतापी राजा था वो। ये Qutub Minar जिसको qutub minar कहते हैं, ये वास्तव में ऑब्जर्वेटरी है, वेदशाला है। इसके चारों तरफ एंसिलरी स्ट्रक्चर्स बने हुए थे। वो स्ट्रक्चर किस चीज के थे? वो आपके नक्षत्रों के मंदिर हो सकते हैं, सेमी प्रीशियस स्टोन की और कोई चीजें हो सकती हैं, वो उनको तोड़ा गया और इस पूरा जो परिवेश है ये वेदशाला है, ऑब्जर्वेटरी है, विक्रमादित्य की वेदशाला है।
विक्रमादित्य के समय में।
और इस पर जो इंस्क्रिप्शन अभिलेख हैं, क्योंकि उदयवीर शास्त्री ने भी एक किताब इसके ऊपर लिखी है, उन्होंने एक किताब में एक जिक्र किया है कि जो जामा मस्जिद है कि पश्चिमी दीवार पर एक एक श्लोक लिखा हुआ है, इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, सूर्य मेरी मेरु पृथ्वी यंत्रेण मिहिरावल्ली यंत्रई। इसका अर्थ ये है, वो भी सूर्य मेरु की तरह से इसको कहते हैं। अगर इसके इंस्क्रिप्शंस को देखा जाए जो देवनागरी में है, मेसन मार्क्स को देखा जाए, वो सारे इस्लामिक काल से पहले के बने हुए हैं।
अच्छा सर, ये क्योंकि जब आप ASI में थे, काम कर रहे थे, उस समय इसको लेकर कोई रिपोर्ट भी तैयार किया था या सरकार को भी सौंपा था कि ये उस समय का है, किसने बनवाया था, क्या क्या मकसद था, कुछ इस तरीके का?
देखिए, आर्किटेक्चर एक ऑन गोइंग, आर्किटेक्चर की जो स्टडी है वो एक ऑन गोइंग प्रोसेस है।
हाँ।
हर चीज़ की नई चीज़ें आर्कियोलॉजिकल सर्वे रिसर्च करता रहता है।
हम्म
जैसे फतेहपुर सीकरी की मैंने रिसर्च की थी।
हम्म
फतेहपुर सीकरी के बारे में ये मशहूर है कि सब कुछ अकबर ने बनवाया, अकबर से आदि हुआ, अकबर से अंत हो गया। लेकिन जब मैंने खुद फतेहपुर सीकरी में खुदाई करवाई, वहाँ श्रुत देवी एक सरस्वती की प्रतिमा लगी मिली, तो खुदाई में तो ये पता लगा कि अकबर से 500 साल पहले तो फतेहपुर सीकरी बनी हुई थी, एक हज़ार दस एडी की वो प्रतिमा मिली है। इसीलिए Qutub Minar के बारे में जब आप फर्दर स्टडी करेंगे और देखेंगे, आर्किटेक्चर की स्टडी करेंगे, इंस्क्रिप्शन की स्टडी करेंगे, आर्कियोलॉजी और हिस्ट्री की स्टडी करेंगे, ट्रेडिशन एंड कस्टम्स की स्टडी करेंगे, तो आपको आर्किटेक्चर के बारे में समझ आ जाएगा। अब जिसका नाम जो है महिमा मंडित करते हुए सौ साल के बाद एक इतिहासकार ने इसका नाम रख दिया कि ये कुवत उल इस्लाम है, माइट ऑफ इस्लाम है। इस, इसका नाम माइट ऑफ इस्लाम तो नहीं है, इंस्क्रिप्शन में तो इसका नाम जामा मस्जिद लिखा हुआ है। और वो भी ये बड़े दावे के साथ कहता है, अपने बड़े मतलब भरोसे के साथ कि मैंने 27 मंदिरों को विध्वंस किया, तोड़ा।
मतलब उस समय से अभी स्टडी और रिसर्च वगैरह चल रहा है इस पर।
चल रहा है, चलेगा भी आगे भी। धीरे धीरे जैसे तथ्य सामने आते जाएंगे, एविडेंसेस सामने आते जाएंगे। आप पूरे कॉम्प्लेक्स को देखिए, वो Qutub Minar आर्किटेक्चरली पूरी तरह से एक हिंदू आर्किटेक्चर है। उसमें इस्लामिक चीज एक भी नहीं, उसमें चेन्स और बेल्स बनी हुई है। क्या चेन्स और बेल्स जो है वो इस्लामिक आर्किटेक्चर है? तो हिंदू आर्किटेक्चर है। जो कैलीग्राफिकल डेकोरेशन की गई है बैंड्स की तरह से, वो केवल इस्लामिक है। और उस इस्लामिक होने का मुझे ऐसा लगता है, अगर उसको देखा जाए तो एक, क्योंकि Qutub Minar के परिसर में ऐसी ही चीजें भी मिली हैं जहां एक तरफ मूर्ति बनी हुई है, दूसरी तरफ ये अरबेस्क ऑर्नामेंटेशन बना हुआ है, यानी कैलीग्राफी लिखी हुई है। तो रीयूज किया है इस्लामिक राजाओं ने, रीयूज करके पत्थरों को इसको भी यूज किया और ग्लोरिफिकेशन करने के लिए अपना नाम उसके ऊपर चिपका दिया।
रीयूज
मेरा ये मत है और मैं विद्वानों का आह्वान करता हूं कि वो देखें इसको सब, इसको मतलब ये एक बार किसी ने लिख दिया कि ये कुतुब इस्लाम है, हम उसको मान लें, इसको रिव्यू करें, रिसर्च को रिव्यू करें और देखें कि आर्किटेक्चर क्या कहता है। आर्किटेक्चर अपने आप बोलेगा कि Qutub Minar में ये बैठने की जगह क्यों बनाई गई, ये छोटे मोखे क्यों बनाए गए।
सरकार को भी इसमें कुछ दखल देनी चाहिए।
नहीं, रिसर्च के लिए तो सबको दखल देनी चाहिए, विद्वानों को दखल देना चाहिए, सरकार को देना चाहिए। और आर्कियोलॉजिकल सर्वे वो रिसर्च के लिए बना ही हुआ डिपार्टमेंट है। अभी जो विद्वान आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो इस काम को आगे बढ़ाएंगे। मैंने एक मत दिया है, मैंने अपना मत प्रकट किया है, मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूं।
आ, आप आपने सर आ, क्या आधिकारिक तौर पर भी आ, बोला है जो अभी मौजूदा अधिकारी हैं कि इस तरीके का है? हम कोई
नहीं, इसको मैंने अपने मैंने लेक्चर दिए हैं कलकत्ते में, मैंने लेक्चर दिया था, वहां भी मैंने अपना पेपर प्रेजेंटेशन किया था कि मुझे ये एक ऑब्जर्वेटरी लगती है, वेधशाला लगती है, मेरे लिए Qutub Minar एक इस्लामिक आर्किटेक्चर नहीं है, हिंदू आर्किटेक्चर है।
अच्छा प्रेजेंटेशन दिया, ठीक ठीक सर, शुक्रिया, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कैमरामैन निजाम के साथ रवि सिंह, दिल्ली, News18 India.